तो दोस्तों शुरू हम बात करने वाले Steel Authority of India that is SAIL company के बारे में, और हम यहाँ पर करेंगे सेल का वीकली एनालिसिस कि नेक्स्ट वीक के लिए कौन से मोना लेवल्स है जो हमें सेल के अंदर ध्यान में रखने हैं, उसके अकॉर्डिंगली यहाँ पर जो है वो टारगेट्स क्या होने चाहिए। सो देखो दोस्तों, अभी फिलहाल के लिए अगर हम बात करें यहाँ पर स्टील अथॉरिटी ऑफ इंडिया की, तो हमें इस काउंटर के अंदर भी कहीं ना कहीं एक पॉजिटिव बिल्डअप देखने को मिल रहा है। एंड नेक्स्ट वीक में आपको यहाँ पर ध्यान रखना है क्योंकि मेटल सेक्टर पॉजिटिव है तो सेल के अंदर भी आपको यहाँ पर जो है वो ब्रेकआउट देखने को मिल सकता है। और ये क्या है, ये अगेन आपको एक some sort of symmetrical triangle का फॉर्मेशन जो है वो देखने को मिल रहा है। ऐसा सेम सिमेट्रिकल ट्राइंगल का फॉर्मेशन हमने किसमें, टाटा स्टील के अंदर भी यहाँ पर देखा था, वो ब्रेकआउट 115 के अराउंड हुआ था एंड वहाँ से काउंटर 160 तक चला गया। अच्छे खासे रिटर्न्स मिले क्योंकि वो एक लो बीटा स्टॉक है। सेल के अंदर भी वही चीज़ यहाँ पर हो सकती है, ब्रेकआउट दे दिया तो 150, 150 के बाद 160 से लेकर 180, 200 तक के टारगेट्स मिलेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर जो इसके लॉन्ग टर्म के पिछले हाईज है 2020-21 के 350, 380, वो सारे टारगेट्स भी यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं। लेकिन सोच समझ कर ही किसी भी स्टॉक के अंदर अपना पैसा लगाएं।